दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल में। दोस्तों हर बार तरह इस बार भी जो है हम आप लोगों के लिए एक फ्रेशर्स वैकेंसी लेके आए हैं। तो आज हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे दोस्तों, सेल में आई हुई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे, जहां पे फ्रेशर्स के ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों अगर आप देख रहे हैं स्क्रीन में तो टोटल जो है 270 सीट यहाँ पे दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे जो है बी B.tech और डिप्लोमा दोनों के जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। फ्रेशर्स कैंडिडेट के लिए यहाँ पे वैकेंसीज हैं। तो इसके लिए हम इस वीडियो में डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो के स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आए जरूर लाइक और शेयर कीजिएगा। इसके साथ दोस्तों आपको हमारे चैनल में और भी ढेर सारी वैकेंसीज मिल जाएंगी, जहाँ पे हमने ढेर सारी वैकेंसीज जो है बता रखी है, चाहे वो वैकेंसीज दोस्तों परमानेंट हो, जो ना वो ट्रेनिंग प्रोग्राम हो, या फिर दोस्तों यहाँ पे कुछ ऐसे स्पॉन्सरशिप प्रोग्राम हो जो आपको ज्वाइन करना चाहिए। तो सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको यहाँ पे मिलती है। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये सारे वीडियोज़ जो है हमारे चैनल में ऑलरेडी अपलोड हैं, जो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होंगे दोस्तों। तो आप जो है इन सारे वैकेंसीज़ को देखने के लिए या फिर अप्लाई करने के लिए आप जो है हमारे वीडियो को देख सकते हैं। हर एक वीडियो के नीचे जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे लिंक दिया हुआ है, उस लिंक से दोस्तों आप क्लिक करके इसका नोटिफिकेशंस और डिटेल इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। सो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों यहाँ पे जो वैकेंसीज आ रखी है सेल में, राउरकेला स्टील प्लांट में जो है वैकेंसी आई है दोस्तों। इसमें जो है ये जो वैकेंसी है एक तरह से ये एक तरह से ट्रेनिंग प्रोग्राम है, जहाँ पे दोस्तों आपको कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं फिलअप करना है, ना ही दोस्तों यहाँ पे आपका एग्ज़ाम होगा, आपके परसेंटेज के बेसिस पे जो है सिलेक्शन होगा। तो यहाँ पे देख लेते हैं दोस्तों कौन कौन से ब्रांच के कैंडिडेट जो है फॉर्म के लिए एलिजिबल हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखोगे तो जैसे कि देखिए यहाँ पे जो ब्रांच एलिजिबल है, यहाँ पे डिग्री और डिप्लोमा दोनों कैंडिडेट के लिए सेम ब्रांच रखा गया है। तो यहाँ पे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग के लिए agriculture engineering, ceramics, chemical, civil, computer science, electrical, electrical electronic, electronic and communication, electronic instrumentation, electronic and telecommunication, information technology, manufacturing technology, then दोस्तों यहाँ पे मैकेनिकल एंड प्रोडक्शन, मेटलर्जी, ये सारी ब्रांच जो है यहाँ पे एलिजिबल है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे इलेक्ट्रिकल भी एलिजिबल है। नंबर ऑफ वैकेंसी अगर आपको देखना है तो यहाँ पे देख सकिए, यहाँ पे देखेंगे अगर आप तो डिप्लोमा के लिए देखिए ये, ये जो पोस्ट है यहाँ पे डिप्लोमा के लिए दी गई है और ये जो है डिग्री वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पे दिया गया है। तो इस प्रकार जो है दोस्तों आप जो है यहाँ पे फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे नंबर ऑफ वैकेंसी जो आप सामने देख रहे हैं स्क्रीन पे, तो टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी अगर आप देखोगे डिप्लोमा के लिए 180 रखी गई है और 90 जो है जो डिग्री वाले कैंडिडेट उनके लिए रखा गया है। तो यहाँ पे दोस्तों एज लिमिट जो है अठारह से लेकर चौबीस साल के कैंडिडेट जो है फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। बाकी दोस्तों जो यहाँ पे स्टाइपेंड मिलेगा, जैसा कि अकॉर्डिंग टू अप्रेंटिसशिप एक्ट होता है उस प्रकार जो यहाँ पे मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों आपका मेरिट जो है परसेंटेज के बेसिस पे बनेगी, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग बताया, यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म नहीं लिया जा रहा है इस फॉर्म को फिलअप करने के लिए। देन दोस्तों अगर आप सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट के हैं तो आपको जो है यहाँ पे प्रेफरेंस दिया जाएगा। तो यहाँ पे राउरकेला स्टील प्लांट जो है आपको ये सारी सुविधाएँ जो है देगा। इसके साथ साथ दोस्तों यहाँ पे अगर मैं इस फॉर्म की लास्ट डेट की बात करूँ तो इस फॉर्म की जो लास्ट डेट है दोस्तों 10 फरवरी 2021 रखी गई है। जितना जल्दी आप फॉर्म को फिलअप करेंगे उतना बेनिफिट आप यहाँ पे रहेगा आप लोगों के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं अप्लाई करने के लिए पहले जो है आपको ग्रेजुएट और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप में जो है रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों जैसे आप रजिस्ट्रेशन करेंगे तो वहाँ से जो है रजिस्ट्रेशन नंबर जो है जनरेट होगा। इसके बाद दोस्तों वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन नंबर में जाने के बाद आप जो है इस्टेब्लिशमेंट रिक्वेस्ट को क्लिक करेंगे। वहाँ पे दोस्तों फाइंड इस्टेब्लिशमेंट में आपको स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया डालना है और राउरकेला स्टील प्लांट डालना है। यहाँ पे ये सारे नंबर शो करेंगे। इस नंबर में जाके आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। तो इस प्रकार दोस्तों अगर आप जो है फॉर्म को यहाँ पे फिलअप कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आपको हमारे चैनल या फिर नीचे दिए गए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप जो है वहाँ से लिंक को क्लिक करके डिटेल इन्फॉर्मेशन पा सकते हैं। तो जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी इस वैकेंसी से रिगार्डिंग, इस ट्रेनिंग प्रोग्राम से रिगार्डिंग मैंने आपको यहाँ पे बता दिया। आशा करता हूँ दोस्तों यहाँ पे आप लोग के लिए जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो रहा होगा। इसके साथ साथ दोस्तों आपको हमारे चैनल में और भी ढेर सारी वैकेंसी जो है मिल जाएंगी। तो अगर आपने ये सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो ज़रूर देखिए, जो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो मिलते हैं फिर दोस्तों नई वीडियो के साथ, नई इन्फॉर्मेशन के साथ। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching and listening.